सो गाइज़ आज की वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है और आपको बार बार शो करता है package installer keep stopping, जब आप अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे होते हैं तो बार बार आपके सामने यही आता है package installer keep stopping. तो यहाँ पर आप क्लोज ऐप पर क्लिक करते हैं या ऐप इन्फो पर, थोड़ी देर के लिए चला जाता है आपकी स्क्रीन से, फिर से आपको ये देखने को मिलता है, बार बार आपके सामने ये आ जाता है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसका सॉल्यूशन क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है या फिर आप रिबूट कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको मोबाइल की सेटिंग में आना है। एक बात मैं आपको बता दूं, आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल है, जो मैं आपको यहाँ पर काम बताऊंगा आपको सेम एज it is करना होगा, ठीक है। आपकी सेटिंग थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, या फिर जैसे यहाँ पर लॉक स्क्रीन लिखा हुआ है, यहाँ पर नॉर्मली स्क्रीन लॉक लिखा मिल सकता है, मतलब थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, तो काम आपको सेम ही करना होगा। ऐप्स पर आना है, उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस सेटिंग पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल कर रखी होंगी आपने अपने मोबाइल में, सभी आपको देखने को मिल जाएंगी। और इनबिल्ड जो भी ऑप्शंस या एप्लीकेशंस होंगी सभी देखने को मिल जाएंगी, प्रोग्राम वगैरह सब। अब यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है शो ऑल ऐप्स का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। शो ऑल ऐप्स जब तक नहीं करेंगे आप, आपको वो एप्लीकेशन नहीं मिलेगी जो मैं आपको बताने वाला हूँ, या वो ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो मेक श्योर आप थ्री डॉट पर क्लिक करें, शो ऑल ऐप्स पर क्लिक कर दें। एक बात और मैं आपको बता दूं, जो मेरे पास मोबाइल है वो है अभी मेरे पास रेडमी का मोबाइल, ठीक है। यहाँ पर यह सेटिंग ऐसे ही रहती हैं। तो यहाँ पर सर्च बार है, सर्च बार में आपको लिखना है पैकेज, package installer, तो ये आपको लिखना है। अब यहाँ पर package installer आपको दो देखने को मिल रहे हैं, और जहाँ पर सबसे ज़्यादा एमबी है, लिखी हुई है एमबी, तो वहाँ पर आपको उसको चूज़ करना है। नीचे वाला package installer केबी में है फोर वन फोर के बी, ऊपर थ्री एट एम बी है, तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। package installer का क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपको बैक आ जाना है, ठीक है। जैसे मैंने क्लियर ऑल डेटा कर दिया है package installer का, आपको भी करना है और बैक आ जाना है। और उसके बाद आपको सेटिंग में फिर से आना है और यहाँ पर सर्च बार में अगर आपके पास सैमसंग का मोबाइल होगा तो यहाँ पर लिखिए रीसेट, ठीक है, आप लिखिए रीसेट। रीसेट लिखने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग देखने को मिल जाएगी, रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन। आपके मोबाइल में रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सेटिंग सेटिंग्स जितनी भी होंगी आपके मोबाइल की वो रीसेट हो जाएंगी। और यहाँ पर मेरे पास रेडमी का मोबाइल है तो मुझे यहाँ पर ऑप्शन मिलता है फैक्ट्री रीसेट का। और फैक्ट्री रीसेट करने से पहले एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, आपकी फ़ोटोज़, वीडियोज़, कॉन्टैक्ट हो गए, ऐप्स हो गई, अकाउंट्स, जो भी डेटा होगा वो मोबाइल से डिलीट हो जाएगा। आपको फैक्ट्री रीसेट मोबाइल को करना होगा, अगर नहीं करेंगे तो आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। रीसेट करने से पहले सारे डेटा है जो आपका दूसरे मोबाइल में ले ले, या फिर आप जो है अपना कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ले सकते हैं। फिर आप रीसेट कर लीजिए, इरेज कर दीजिए सारे डेटा को, आपको मोबाइल न्यू जैसा हो जाएगा, पैकेज इंस्टॉल की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.